हेलो स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे हैं अपना चैप्टर फोर्थ प्राणी जगत, जिसमें हम अपने चार संघ पढ़ चुके हैं। तो हमने नेक्स्ट टॉपिक में जो अपना संघ पढ़ा था वो था हमारा टीनोफोर। तो जो टीनोफोर संघ था उसमें हमने क्या जाना था कि इनको सामान्यतः समुद्री अखरोट बोला जाता है और ये कॉम्बजेलिक बोलते हैं इनको, ये समुद्रवासी होते हैं, ये अरीय सम्मित होते हैं, ये द्विकोरिक जीव होते हैं और इनका जो श्रेणी शरीर, जो उनका उत्तक श्रेणी का शरीर होता है, संगठन जो होता है, और इनमें बाह्य पक्ष्माभी कंकाल पाए जाते हैं और जो चलने में इनकी सहायता करते हैं। इनमें पाचन कैसा था, अंतःकोशिकीय था। तो ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी। और एक मेन पॉइंट जो था, इनमें जीव संदीप्ति पाई जाती है। जीव संदीप्ति यानी कि इनमें प्रकाश उत्सर्जन करने की क्षमता जो हो रही थी वो टीनोफोरा में पाई जा रही थी। बाकी हमने उससे पहले जो संघ पढ़े थे अपने, उन संघ में ऐसा कुछ नहीं पढ़ा था हमने, लेकिन टीनोफोरा में हमने पढ़ा कि उनमें जीव संदीप्ति पाई जा रही थी। तो वो एक उनमें एक रेयर पॉइंट था कि जो जीव संदीप्ति वो टीनोफोर, जो टीनोफोरा संघ है उसके प्राणियों में पाई जाती है। अब आता है हमारा संघ प्लेटीहेलमिन्थीस। तो प्लेटीहेलमिन्थीस जो होते हैं, ये जो हमारा संघ है, इस संघ का मैंने आपको एक एग्जाम्पल बनाया है। तो ये जो इस संघ के जो जंतु होते हैं, इनमें क्या होता है, इनमें मुख तो पाया जाता है लेकिन इनमें गुहा नहीं पाई जाती, अगुह्य होते हैं ये। तो इनमें जो मुख होता है वो बॉडी के अंदर यहाँ पे पाया जाता है। यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ आईज, यहाँ पे भले ही आई स्पॉट यहाँ पे ये, लेकिन यहाँ पे इनके संवेदी तंत्र पाए जाते हैं जिसको बोलते हैं गैंग्लिया। ये संवेदन तंत्र होता है इनका। इनका जो माउथ होता है वो यहाँ पे होता है, ठीक है। इनमें वेंट्रल नर्व कॉर्ड पाई जाती हैं, इनमें फेरेनिक्स कोशिकाएं पाई जाती हैं, कशाभिकाएं जिन्हें बोलते हैं, कशाभिकाएं पाई जाती हैं। ये छोटी छोटी यहाँ पे कशाभिकाएं बनी हुई हैं, ये कशाभिकाएं पाई जाती हैं। इनमें गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी पाई जाती है। तो इस संघ के जो प्राणी होते हैं यानी कि वो पृष्ठ अधोदिशा डोर्सी नेट्रली में चपटे होते हैं, यानी कि एक तरीके से चपटे होते हैं, ये प्लेन टाइप होते हैं। जो चपटे की जो खासियत होती है वो इसी संघ के प्राणियों में होती है कि जो ये चपटे होते हैं वो इसी संघ में पाए जाते हैं, इसलिए उनको चपटा कृमि भी बोलते हैं इस संघ के प्राणियों को। कि अगर आपसे कोई पूछे कि चपटा कृमि जो प्राणी आते हैं वो कौन से संघ में आते हैं, तो आप बता सकते हैं कि वो प्लेटीहेलमिन्थीस में आते हैं, ठीक। और फिर आपसे कोई ये पूछे कि जो प्लेटीहेलमिन्थीस में जितने भी उसका एग्जाम्पल बताओ, प्लेटीहेलमिन्थीस में जो चपटा कृमि है, प्लेनेरिया पे एग्जाम्पल दे सकते हैं, आप फीता कृमि का एग्जाम्पल दे सकते हैं। तो ये आपके एक मेन एग्जाम्पल है। तो उसके बाद आता है कि ये जो होते हैं इस संघ के प्राणी जो होते हैं वो पृष्ठ अधोदिशा डोर्सो वेंट्रली में चपटे होते हैं, इसलिए इन्हें चपटे कृमि प्लेटफॉर्म कहते हैं। और इनके मुख्य लक्षण जो हैं, इसमें जो खासियत है इस संघ के प्राणियों में, खासियत क्या होती है इनमें, चपटे होने के साथ साथ ये, ये द्विपार्श्व सम्मित होते हैं, यानी कि दो पार्ट में, ये दिख रहा है आपको, द्विपार्श्व सम्मित है यानी कि डबल।
एक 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 साइड इनकी ये हो गई, दूसरी साइड इनकी ये हो गई, तो इसको बोलते हैं द्विपार्श्व सममित। आप इनको कट नहीं कर सकते बीच में से, इस तरीके से आप कट करेंगे तो इनका पूरी बॉडी डिवाइड नहीं हो सकती, तो इसलिए द्विपार्श्व सममित होते हैं, त्रिकोरिक होते हैं और अगुह्य होते हैं, यानी कि त्रिकोरिक यानी कि ट्रिपल लेयरिंग होते हैं, यानी कि इनमें तीन गुहे त्रिकोरिक होते हैं और अगुह्य इनमें गुहा नहीं पाई जाती, मुख पाया जाता है, पाचन तंत्र नहीं पाया जाता इनमें, और इनमें गुहा नहीं पाई जाती जिससे मल का त्याग कर सके। ठीक, इनमें अंग का जो स्तर है वो शरीर संगठन पाया जाता है, यानी कि इनमें एक अंग पाया जाता है, यानी कि अब तक हमने जितने भी संघ पढ़े उनमें कोई अंग नहीं पाया जा रहा था। अब प्लेटी हेलमिन्थीस से शुरू हो जाएगा कि इनमें एक अंग पाया जाएगा, तो एक अंग हो गया इनका मुख। तो इनमें क्या ऐसा है कि इनमें अंग तंत्र का शारीरिक संगठन पाया जाता है, अंग स्तर का। तो इन जंतुओं के शरीर में क्या होता है, इन जंतुओं के शरीर में चारों ओर उपचर्म क्यूटिकल पाई जाती है, क्यूटिकल का एक आवरण रहता है, यानी कि ये चारों तरफ यहाँ पे ये जो क्यूटिकल है इसका एक आवरण इनमें बना हुआ है। इनमें जो पाचन तंत्र होता है वो पूर्ण अपूर्ण होता है, यानी कि पाचन तंत्र इनमें नहीं होता, बिल्कुल पाचन तंत्र इनमें कोई पूर्ण अपूर्ण होता है, यानी कि पूरे तरीके से विकसित ही नहीं होता, खत्म होता है बिल्कुल। पाचन नली में शाखाएँ पाई जाती हैं, पाचन नली पाई जाती है इनमें, पाचन तंत्र नहीं पाया जाता, पाचन नली पाई जाती है, पाचन नली में शाखाएँ पाई जाती हैं तथा मुख जो मुख रहता है और इनके अंदर मुख रहता है, जैसे कि मैंने आपको डायग्राम में दिखाया ये मुख है, ये पाचन नली है, पाचन नली में शाखाएँ पाई जा रही हैं, ठीक है, लेकिन पाचन तंत्र नहीं पाया जा रहा है इनके अंदर। तो जब इनमें पाचन तंत्र ही नहीं होगा तो इनमें मलद्वार भी नहीं रहता, मुख तो है लेकिन मलद्वार नहीं रहता, मल का त्याग भी मुँह से ही करते हैं, मुँह से ही खाते हैं, मुख से ही ये मल का त्याग करते हैं। कुछ चपटे कृमि खाद्य पदार्थ को परपोषी से सीधे अपने शरीर की सतह द्वारा अवशोषित करते हैं, यानी कि इनके अंदर एक खासियत और होती है कि जैसे कि कोई परपोषी है, इन्होंने कोई खाद्य पदार्थ इनको दिख गया, ये अपनी बॉडी को उस पर चिपका लेंगे और उसी से अपनी बॉडी के थ्रू उसको अवशोषित कर लेंगे, एब्जॉर्ब कर लेंगे अपने अंदर, यानी कि अपने फूड को इस तरीके से भी टेक ऑफ कर सकते हैं, ये इस तरीके से अपना फूड ले लेते हैं, ये कि अपनी बॉडी में एब्जॉर्ब कर लेते हैं, अपनी बॉडी में चिपटा लेंगे किसी भी चीज़ को और उसको चूस चूस के ख़त्म कर देंगे, खा लेंगे उसको। तो ये खासियत जो होती है प्लेटी हेलमिन्थीज में ही पाई जाती है, तभी इनको चपटा कृमि बोलते हैं कि एक बार चिपट जाए तो फिर छुटता नहीं। इनमें कुछ विशेष प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं जिन्हें ज्वाला कोशिकाएं फ्लेम सेल्स कहते हैं। ये इन्हीं की खासियत होती है। प्लेटी हेलमिन्थीज की खासियत यह है कि इनमें ज्वाला कोशिकाएं पाई जाती हैं जिससे परासरण नियमन व उत्सर्जन का कार्य करती हैं वो इनमें, कि ज्वाला कोशिकाएं जो होती है फ्लेम कोशिकाएं, परासरण नियमन और उत्सर्जन का कार्य करती हैं। ये मेन पॉइंट है कि ज्वाला कोशिकाएं किस संघ के प्राणी में पाई जाती है, तो ज्वाला कोशिकाएं प्लेटी हेलमिन्थीज के प्राणियों में पाई जाती हैं। संघ प्लेटी हेलमिन्थीज के कुछ प्राणी जो होते हैं वो मनुष्य व अन्य जंतुओं में अंतःपरजीवी के रूप में पाए जाते हैं, यानी कि जैसे कि मनुष्य क्या होता है, मनुष्य की आंत में घुस जाते हैं, ये आंत में घुस के क्या करते हैं, आंत में घुस के फिर क्या करेंगे, अंतःपरजीवी की तरीके से यानी कि वायरस की तरह घुस जाएंगे उसके अंदर और अपनी अपनी जगह बनानी स्टार्ट कर देंगे और उसको अपनी चपेट में ले लेते हैं, यानी कि उसकी बॉडी में बीमारी हो जाती है। तो ये संघ platyhelminthes के प्राणी होते हैं जो मनुष्य के और जंतुओं की परजीवी के रूप में, यानी कि आंत में घुस जाते हैं उसकी में। इनमें श्वसन तंत्र, परिसंचरण तंत्र आदि नहीं पाया जाता। जब इनमें पाचन तंत्र ही नहीं पाया जाता तो इनमें श्वसन तंत्र भी नहीं पाया जाता और इनमें परिसंचरण तंत्र भी नहीं पाया जाता, क्योंकि इनमें अंग स्तर का संगठन है। अंग तंत्र का संगठन नहीं है, अंग स्तर का संगठन है, यानी कि एक ही अंग पाया जा रहा तो वो होता है इनका मुँह। बाकी जो भी परिसंचरण तंत्र, श्वसन तंत्र, ये सारे अंग में ही आते हैं। ठीक, ये उभयलिंगी होते हैं, हर्माफ्रोडाइट होते हैं। उभयलिंगी का तो आपको बताने की ज़रूरत ही नहीं है कि उभयलिंगी क्या होते हैं, यानी कि जिसमें नर और मादा एक ही में पाए जाते हैं और नर और मादा डिवाइड नहीं होते, अलग-अलग नहीं होते। इनमें निषेचन आंतरिक होता है, यानी कि इंटरसेलुलर। इनमें जो फर्टिलाइजेशन है वो इंटरसेलुलर होता है और विभिन्न लार्वा अवस्था पाई जाती है, यानी कि लार्वा अवस्था वही कि क्या होगा कि स्टार्टिंग में जनन के टाइम पे कुछ और दिखते हैं और धीरे-धीरे बड़े होके कुछ और दिखने स्टार्ट हो जाते हैं। ये प्लेनेरिया में पुनरुद्भवन, रीजनरेशन की असीम क्षमता पाई जाती है। ये पॉइंट आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि रीजनरेशन क्या होता है। तो आप छिपकली को नोटिस कर सकते हैं, छिपकली में क्या खासियत होती है, उसमें रीजनरेशन की खासियत होती है छिपकली में कि आप देखते हैं कि उसकी पूंछ टूट जाती है, जैसे कि पूंछ कभी दब जाती है या फिर कट, उस वो किसी के पैर के नीचे आ जाए या फिर दीवार से उसकी खुद की ऐसी उसके अंदर क्षमता होती है कि जब उसकी पूंछ ज़्यादा मोटी हो जाती है तो उस टाइम पे क्या करती है, उसकी पूंछ उसकी बॉडी से अलग हो जाती है। लेकिन कुछ टाइम बाद आप क्या देखते हैं कि उसकी पूंछ उसके अंदर दोबारा से आ जाती है। तो ये होती है पुनरुद्भवन, यानी कि रीजनरेट करने की क्षमता। तो ये जो platyhelminthes के जो प्राणी हैं इनमें भी रीजनरेट करने की क्षमता होती है और ये इनकी खासियत होती है, यानी कि इसको बोल सकते हैं कि आज के टाइम का एक तरीके से इसको राक्षस भी बोलते हैं कि आज के टाइम का राक्षस जो होते हैं वो platyhelminthes के जानवर जितने भी प्राणी होते हैं वो होते हैं कि अपने बॉडी को सेम कट कट के दोबारा से सेम बना लेना। तो ये रीजनरेट करने की, रीजनरेट भी होता है तब कि ऐसा होता है कि जो इनमें जो केंद्रक पाए जाते हैं वो इनकी बॉडी में अलग-अलग पार्ट में पाए जाते हैं। जैसे ही इनकी बॉडी में से कोई पार्ट अलग हुआ, अगर उसमें केंद्रक बना हुआ है तो वो अपने आप ही रीजनरेट करना स्टार्ट कर देगा और एक नया प्राणी तैयार कर लेगा। इसके एग्जाम्पल देखते हैं। इसके एग्जाम्पल है टीनिया सोलियम, टैपवर्म जिसको फीताकृमि बोलते हैं, यकृतकृमि लीवर फ्लेक्स होते हैं, प्लेनेरिया है इसका एग्जाम्पल। अब देखते हैं यहाँ पे एक, यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया है मैंने प्लेनेरिया का। प्लेनेरिया को क्या किया है, इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर लिया, यानी कि इसमें कट कर दिया बीच में तीन, तो ये इस तरीके से तीन पार्ट में डिवाइड हो गया प्लेनेरिया। अब क्या देखते हैं कि इसने अपने जैसे तीन सेम प्राणी बना लिया, यानी कि इसने रीजनरेट कर लिया अपने आप को, सेम प्राणी बन गए। ठीक है, और बाकी आप ये यूट्यूब पे या फिर गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं, काफ़ी आपको ब्यूटीफुली दिखाएंगे वो किस तरीके से रीजनरेशन होता है, क्योंकि वो एनिमेटेड के थ्रू आपको बताएंगे कि इस तरीके से रीजनरेशन होता है। काफ़ी मतलब कि समझ में बहुत अच्छे से आएगा, अगर आपको बुक से या फिर डायग्राम से भी नहीं समझ में आता है तो आप देख सकते हैं।
इस तरीके से कि गूगल पे जाके देख सकते हैं और वैसे भी देख सकते हैं, यूट्यूब पे जाके देख सकते हैं। तो काफ़ी बहुत ही सुंदर तरीके से आपको पता चल जाएगी और आपकी समझ में भी आ जाएगा। तो जो जंतु जगत में सर्वप्रथम अंग का विकास इन्हीं प्राणियों में देखा गया था, क्योंकि इनमें मुंह का विकास पाया गया था, इनमें मुख पाया गया था। और ये त्रिकोरिक होते हैं, असीमित होते हैं, अगुह्य होते हैं, ये भी इन्हीं की खासियत होती है। तो ये था हमारा प्लेटीथेलमिस, platyhelminthes संघ के बारे में। तो ये संघ बस इतना ही छोटा होता है, बस इसमें खासियत यही होती है कि इसमें एक तो अंग पाया जाता है, यानी कि अंग का विकास जो हुआ था वो इन्हीं संघ के प्राणियों में हुआ था। दूसरी इनकी खासियत क्या होती है कि इनमें ज्वाला कोशिकाएं पाई जाती हैं, जो क्या करती है, जो परासरण नियमन का और उत्सर्जन का कार्य करती है। तीसरी खासियत होती है इनमें कि इनमें पुनरुद्भवन, रीजनरेट करने की असीम क्षमता होती है, ये इनकी खासियत होती है। और एक खासियत इनमें कि क्या करते हैं कि परपोषी को अपने शरीर पर चिपटा लेते हैं और उसको अवशोषित कर लेते हैं, ये खासियत भी इनमें पाई जाती है। तो ठीक है, तो ये हो गया आपका platyhelminthes के बारे में। नेक्स्ट संघ का हम अपना नेक्स्ट topic में पढ़ेंगे।